और अब बात NEET परीक्षा मामले की करेंगे, जिस पर आज सुप्रीम कोर्ट में फिर से सुनवाई शुरू हो गई है। आज जब सुनवाई शुरू हुई तो इसके दौरान मुख्य न्यायाधीश ने 100 टॉपर की सूची पढ़ते हुए कहा कि इससे पता चलता है कि ये मिलीभगत के तार देश भर में फैले थे, 12 राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश में। हालाँकि सुप्रीम कोर्ट में NTA ने कहा कि देश भर के टॉप 100 छात्रों का एनालिसिस हुआ है, टॉपर्स अलग अलग सेंटर्स के हैं। इस पर याचिकाकर्ता ने कहा कि पायथन सॉफ्टवेयर पेपर लीक की गड़बड़ी नहीं पकड़ सकता है। याचिकाकर्ताओं के मुताबिक आईआईटी ने एनालिसिस के लिए बेसिक नंबर 23 लाख रखा, जबकि सांख्यिकी तौर पर इसे एक लाख आठ हजार रखना चाहिए था। आंकड़ा जानबूझकर बढ़ाया गया क्योंकि इतने बड़े आंकड़े में गलती नहीं पकड़ी जा सकती। सुनवाई में हरियाणा के बहादुरगढ़ में एक हरदयाल स्कूल का नाम भी सामने आया है। याचिकाकर्ता के वकील ने कहा कि देश के सभी परीक्षा केंद्रों पर एसबीआई से प्रश्न पत्र दिए गए, जबकि बहादुरगढ़ में अकेला वो केंद्र था जहाँ केनरा बैंक से प्रश्न पत्र लिए गए। संजय शर्मा मेरे सहयोगी जुड़ गए हैं तमाम जानकारी के साथ। संजय, देखिए डिटेल्स में और बारीकी से अब जब अध्ययन किया जा रहा है तो कई लूपहोल सामने आ रहे हैं। किस बैंक से प्रश्न पत्र जारी किया गया, कहां किस सेंटर पर गड़बड़ी हुई, किस तरीके से तमाम अन्य एनालिसिस जब किए गए तो ऐसे गड़बड़ियां सामने आ रही हैं जो बारीकी से जब अध्ययन किया जाएगा तभी पकड़ में आएंगी। क्योंकि शुरुआती तौर पर तो NTA ने नकार ही दिया था कि बड़ी फेयर तरीके से परीक्षा हो रही है, लेकिन ऐसा नहीं है।
इन्हीं सारी चीजों के लिए किसी ने लिखा था कि इब्तिदाई इश्क है रोता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या। जब से शुरू हुआ ये मामला तब से कुछ न कुछ खुलासा चल ही रहा है। और आज एक नया किस्सा आया बहादुरगढ़ के उस स्कूल का, जिसमें यह कहा गया कि सब जगह तो एसबीआई के प्रश्न पत्र से एग्जाम हुए, यहाँ केनरा बैंक से हुए। सीसीटीवी कैमरे की फुटेज दी गई और ये कहा गया कि इसमें कुछ लोग अंदर जा रहे हैं और प्रश्न पत्र लेकर आ रहे हैं। इसके अलावा और भी कई जगह की चीजें सामने आ रही हैं। कोर्ट ने कहा कि फिलहाल इसलिए एक, एक लाख आठ हजार जितने सीटें हैं उस पर अगर हम इसको मामले को बेस्ड रखते हैं तो कोर्ट ने पूछा है और कोर्ट ने यह भी पूछा कि सेंटर छात्र जब ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं तो क्या वो सेंटर चुनते हैं या शहर। इस पर NTA की तरफ से कहा गया कि वो सिर्फ शहर चुनते हैं और सेंटर का फैसला NTA करता है, जो एग्जाम के दो या तीन दिन पहले एडमिट कार्ड रिलीज करते समय सेंटर तय होते हैं। कोर्ट ने कई सारे आंकड़े मांगे हैं, जिन आंकड़ों का जिक्र अब भोजनावकाश के बाद जब मामले की सुनवाई शुरू होगी तब उसका उस पर बातचीत की जाएगी। कोर्ट ने कहा है कि जितने टॉपर हैं, टॉपर्स की सौ टॉपर्स की सूची पढ़ते हुए कोर्ट ने कहा कि ये कई राज्यों में है, एक सेंटर के नहीं है, अलग अलग शहरों के हैं। अब इनका क्या मायना निकाला जाए और इसमें क्या सवाल जवाब होंगे, ये तो बस अब सुनवाई होगी उसमें सामने आ जाएगा। लेकिन ये जरूर है कि बारह राज्यों और एक यूटी में ये तमाम लोग हैं। तो अब उसकी एनालिसिस होगी। क्योंकि सुनवाई के समय यह भी कहा गया याचिकाकर्ताओं की तरफ से कि इतना बड़ा डेटाबेस बना दिया है NTA ने, उसमें छोटी चीजें पकड़ में ही नहीं आ सकेंगी। इन बड़े-बड़े डेटाबेस में छोटी-छोटी घटनाएं ऐसी हो जाएंगी कि वो कोई पकड़ नहीं सकता है। इसलिए जब थोड़ा थोड़ी सी रेत से अगर सोना निकालना हो तो आदमी निकाल सकता है, लेकिन समंदर के पास की रेत में अगर थोड़ा सोना हो तो कैसे छाना जाए, तो इसलिए ये मुश्किल है। अब ये देखना होगा कि कोर्ट कौन से डेटाबेस पर भरोसा करता है और किस डेटाबेस को लेकर आगे सुनवाई आगे बढ़ती है। यह भी भविष्य के गर्त में है, लेकिन बस थोड़ी देर में पता चल जाएगा।
ये जो पायथन सॉफ्टवेयर का जिक्र किया गया है याचिकाकर्ता की ओर से, इससे गड़बड़ी क्यों नहीं पकड़ में आएगी? क्या आप जानकारी दे सकते हैं क्या है ये सॉफ्टवेयर, कैसे पकड़ता है गड़बड़ी?
आ, पाइथन कोई भी सॉफ्टवेयर है तो उसके लिए इनका ये कहना है कि डेटाबेस अगर कम हो तो उसमें गड़बड़ी पकड़ी जा सकती है। इस पर कोर्ट ने कहा कि हमें इसको एक लाख आठ हजार को बेस करके चलना चाहिए, क्योंकि इतने ही सीटें हैं सरकारी मेडिकल कॉलेजेस में, एक लाख आठ हजार, और उसी के आधार पर हमें इस पर आगे बढ़ना चाहिए। कोर्ट ने दो तीन बार सुनवाई के दौरान इस पर किया कि let's focus on one lakh eight thousand. तो अब ये देखना होगा कि इसमें और क्या-क्या गड़बड़ी की चीजें बताते हैं।
पर 25 लाख में एक लाख आठ हजार, ये ये सैंपल बहुत छोटा नहीं है संजय।
पाइथन जो सॉफ्टवेयर है उसमें याचिकाकर्ता ने बताया कि इतने बड़े डेटाबेस
25 लाख छात्रों ने एग्जाम दिया, उसमें एक लाख आठ हजार को,
एक लाख आठ ये सैंपल, ये सैम, ये सैंपल नहीं है, ये एक लाख आठ हजार टोटल सरकारी मेडिकल कॉलेजेस में सीटें हैं जिन पर एडमिशन होना है।
हाँ। ठीक है, ठीक है,
और ये भी कहा गया कि कोर्स छोटा हो गया और उम्मीदवार बढ़ गए इसलिए इतने लोग पास हो गए, लेकिन याचिकाकर्ताओं ने कहा कि कोर्स छोटा भी हुआ और कहीं बड़ा भी है, बढ़ा भी है, बढ़ाया भी गया कोर्स, इसलिए ये दलील देना गलत है।
हम्म
और बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनका जिक्र NTA की रिपोर्ट में नहीं किया गया है, उनका रिपोर्ट होना चाहिए था। ये हरियाणा का मामला आया है और भी कई सारे ऐसे मुद्दे हैं जिनका जिक्र इस रिपोर्ट में कहीं भी नहीं है, जबकि वो जिक्र होने के बिना रिपोर्ट अधूरी है। रिपोर्ट पर सवाल उठाए गए, रिपोर्ट तैयार करने वाली टीम के ऊपर सवाल उठाए गए, तो ऐसे बहुत सारे ऐसे मसले हैं जिन सवालों के जवाब मिलने बाकी हैं।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए आपका। संजय शर्मा हमारे सहयोगी जानकारी देते हुए।